उन्होंने मेरी बेटी तो नौ तारीख को कॉलेज गई थी, उसी दिन से वो लापता है। वो नहीं आए, उसके मोबाइल पे व्हाट्सएप से मेरे मोबाइल पे मैसेज आया तीन बजे, तीन बज के कुछ मिनट में कि मतलब वो मैसेज में आया उनका नंबर, किस नंबर से हमको बात किया जाए।
ये सारे मामले जो हैं ना, जो भी हम हम दंपति के ऊपर आरोप लगाया गया है बेबुनियाद है। हम लोग नौ तारीख को यहाँ थे भी नहीं, जब लड़का और लड़की घर से गायब हुए या लड़का और लड़की घर छोड़े, मैं नहीं था, मेरी पत्नी भी नहीं थी।
भाजपा विधायक विनय बिहारी हमारे साथ हैं। इन पर कई गंभीर आरोप लगाई है महिला ने, जिस तरीके से एफआईआर दर्ज किया है आपके ऊपर, आपकी पत्नी के ऊपर, उन्होंने कहा है साला के ऊपर भी लड़की भगाने का आरोप लगा है, इस तरह का एफआईआर दर्ज हुआ है, लड़की का अपहरण का मामला दर्ज हुआ है। क्या
देखिए, एक, एक बात बताता हूँ, ये सारे मामले जो हैं ना, जो भी हम हम दंपति के ऊपर आरोप लगाया गया है बेबुनियाद है। हम लोग नौ तारीख को यहाँ थे भी नहीं, जब लड़का और लड़की घर से गायब हुए या लड़का और लड़की घर छोड़े, मैं नहीं था, मेरी पत्नी भी नहीं थी। मैं एक शादी समारोह में था जब मुझे पता चला कि लड़का और लड़की नहीं है घर पे, और जैसा सच्चाई है झूठ है मुझे नहीं मालूम, जैसा लड़की की माँ ने कहा कि मेरे मोबाइल पे मेरी बेटी के मोबाइल से मैसेज आया है कि आप, आप जो कुछ भी बात करना है विनय बिहारी से बात करिए। इसका मतलब है कि आपने मेरी लड़की को छुपा रखा है, अगवा कर रखा है, ठीक है। मैंने कहा कि लड़की जो है मेरे पास नहीं है और मैं एक जिम्मेदार विधायक हूँ, बीजेपी से तीन बार विधायक हूँ, मैं ऐसा गलत काम नहीं कर सकता। आपको गलतफहमी है, आपको किसी ने चढ़ा बढ़ा दिया है, आपको कोई हमारा विरोधी मिल गया है। आप एक काम करिए ना, दस तारीख को मैं आ रहा हूँ, मैं, मैं पता अपने स्तर से भी करूँगा और पता करके आ, मतलब लड़का लड़की जहाँ भी होंगे उनको आपके सामने हाजिर कराऊंगा। लेकिन आप ये मत सोचिए कि मैंने लड़की को छुपा रखा है। नहीं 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 नहीं, मुझे मालूम है आपने लड़की को छुपा रखा है, मैं तो केस करूँगी। मैंने कहा तो बताइए, आपकी लड़की आपके पास नहीं है और आप माँ हैं। मैं एक माँ की लड़की नहीं हो और माँ की स्थिति कैसी हो, क्योंकि मैं सात सौ फिल्में लिख चुका हूँ, मैं लेखक हूँ, कवि हूँ, मैं इसको अनुभव कर सकता हूँ कि उनकी क्या हालत होगी। तो आप अभी असंतुलित हैं, आपका दिमाग संतुलन में नहीं है। मैं आपके सेवा में हूँ, आपके साथ हूँ, है ना। और लड़की जहाँ भी होगी, लड़का जहाँ भी होगा, आएंगे लोग, और उसके बाद जो आप आरोप लगा रहे हैं उस आरोप से मैं अपने आप स्वतः मुक्त हो जाऊंगा।
आज लड़की आ गई है, डेढ़ बजे से अगम कुआं थाने में बैठी है, वो बताएगी कि मेरा क्या उसमें रोल है, मैंने क्या भूमिका अदा किया है, फिर उस हिसाब से।
लेकिन जिस तरीके से उन, उनकी माता ने आरोप लगाया है, रेखा कुमारी ने, और कहा है कि आपने सीधे तौर पर कहा कि जिसको फ़ोन लगाना है, जिससे तुमको कहना है, एफआईआर दर्ज करनी है, कर लो, मुझे किसी बात का डर नहीं है, चाहे वो पीएम से कहो, चाहे मुख्यमंत्री से कहो, चाहे डीजीपी साहब से कहो, किसी के पास चले जाओ, आपको जो करना है कर लीजिए, मेरा कुछ नहीं होगा। यानी इस इस अंदाज में आपने अगर ये बातें कही है तो कहाँ तक ये सच्चाई है?
अच्छा एक बात बता, मैं पागल दिखता हूँ क्या? मैं Patna यूनिवर्सिटी से एमए पास किया हूँ, सात सौ फिल्मों की कहानी लिख चुका हूँ। मैं पागल हूँ क्या? मुझे नहीं पता है कि आदरणीय प्रधानमंत्री के पद का क्या गरिमा है, आदरणीय मुख्यमंत्री जी की पद की क्या गरिमा है, डीजीपी का मतलब क्या होता है, डीएम सीएम का मतलब क्या नहीं मालूम क्या हमको? अब मेरा वीडियो है क्या? मेरा कोई टेप है क्या? अगर कोई वीडियो और कोई टेप हो उनके पास तो ये आरोप लगाएं, नहीं तो आप एक बात बताएं, आप पत्रकार हैं, हमारे घर पे आए हैं, अब मैं अच्छे से बात करूं, आपको मिठाई और पानी खिलाऊं पिलाऊं, या आप रोड पे जाके विनय बिहारी कॉलर पकड़ के मुझे मारे हैं, तो इसमें विनय बिहारी आपको कुछ कर सकते हैं?
लेकिन लेकिन ये कहानी आपको कब से पता थी और आपने इसमें कितना सहयोग किया है इस मामले पर, जिस तरह से उनकी मां ने आरोप लगाया है?
कुछ नहीं कर सकते हैं।
और फिल्मी दुनिया से हटकर बात करें, रियल जिंदगी में बात करें, क्या ये सच है या स, उन्होंने जो किया है आपके परिवार के लोगों ने, वह सही किया है या गलत किया है?
आप, आप देखिए, पहले एक बात बताइए, कोई अपने बेटा की बात करेगा, अब फूफा मामा मौसा का रिश्ता तो आप भी समझते हैं, हैं? उस औरत से एक लाइन में पूछिए, जब बच्चे की माँ जीवित है, पिता जीवित है, हैं, तो मौसा मौसी मामा मामी या फूआ फूफा क्या होता है जी? आपको नहीं समझ में आता है कि ये क्या मामला है? ये समझदार व्यक्ति, हर व्यक्ति समझ रहा है। आजकल सगा बाप भी अपने बेटे को नहीं कहता है कि फलाने की लड़की को लेकर भाग जाओ, अब फूफा कहेगा कि लेकर भाग जाओ और लड़का भाग जाएगा। और कौन लड़का लड़की आज के टाइम अपने माँ बाप फूफा फूफी मामा मामी और मौसा मौसी से पूछ के मोहब्बत करता है? एक, एक भी बात बता दीजिए, एक भी उदाहरण दे दीजिए। बेतुकी बात को हम क्या हवा दें, है ना? और जो मरीज ही नहीं है उसको क्या दवा दें?
लेकिन जिस तरीके से आपका नाम आया है उसके लिए आप क्या थाने में जाएंगे और अपनी बातों को रखेंगे?
हम का भगोड़ा है कि हम नहीं जाएंगे? जब थाना प्रभारी बुलाएंगे जाएंगे। मैं Patna ही में हूँ, और जब तक इस मामले से पर्दा नहीं उठ जाए, इस राज का रहस्य खत्म नहीं हो जाता है, हम कोई भगोड़ा है भाग जाएंगे? विधायक हैं भाई, सत्ताधारी पक्ष के विधायक हैं, ये तीन नंबर काम क्यों करेंगे? क्या ज़रूरत है हमको? और क्यों भागेंगे? प्रभारी जहाँ बुलाएंगे चले जाएंगे। लड़की बोल देगी कि विधायक जी अपने आदमियों से, जब विधायक जी स्वयं हमको मारे हैं, उठा के ले गए हैं, बाल खोच के मारे। बात समझिए, कुछ भी बोलेगी, अगर बोल देती है ऐसा तो हम ईश्वर के नाम पे शहीद होने के लिए तैयार हैं। लेकिन आपको बता दें, झूठ बोलना हमारे फितरत में नहीं है। मेरा अंदाज अपना अलग है। मैं कोई काम करता हूँ तो खुलेआम करता हूँ, नहीं करता हूँ तो नहीं करता हूँ। ये इसमें हमारा कोई दोष नहीं है। कोई लड़का लड़की आज के टाइम में किसी से पूछ के ना किसी से प्यार करता है, न बाग बगीचा में जाता है और न सिनेमा हॉल में जाता है।
कहीं वैलेंटाइन डे का दिन है, ऐसा मौका तो आपने नहीं सही शहीद किया, सा, साथ दिया हो, इस तरह की बातें उनकी माँ ने कहा, जिस तरीके से आरोप लगा रही है वो।
देखिए देखिए मैं भारतीय संस्कृति में जीने वाला आदमी हूँ। वैलेंटाइन डे को बहुत मान्यता नहीं देता, लेकिन अगर हमारे देश के कुछ नौजवान इसको महत्व देते हैं तो वो नौजवान हमारे अंग हैं, हमसे बाहर नहीं है। आ, प्यार मोहब्बत का दिन तो हर दिन होना चाहिए, एक दिन क्यों? चौदह फरवरी क्यों? चौदह जनवरी क्यों नहीं? छब्बीस जनवरी क्यों नहीं? पंद्रह अगस्त क्यों नहीं? देखिए दो अक्टूबर क्यों नहीं? हम इस चीज़ को बहुत हार्टली नहीं लेते हैं, भले हम सात सौ फिल्मों में गाना लिखे हैं, है ना। हम जेन्युइन चीज़ हो उसको सह देंगे, जो जेन्युइन नहीं है उसको सह नहीं देंगे। हम कतई, आपको ऐसा लगता है कि हम कहेंगे किसी की लड़की को लेकर भाग जाओ, सगा बाप नहीं बोल सकता, मैं तो फूफा हूँ।
तो आप इस शादी से साथ देंगे शादी में आप?
एक चीज़ बताइए, लड़का और लड़की राजी हो तो जब जब लड़का और लड़की राजी होंगे, इसमें किसी की ज़रूरत आज के ज़माने में है क्या? आज के ज़माने में है? नहीं है। और किसी के भी व्यक्तिगत जीवन में बहुत घुसने की ज़रूरत मैं नहीं समझता। मुझे लगता है कि हर आदमी को अपने तरीके से जीवन को जीने का हक है और ये हक किसी भी व्यक्ति को छीनना नहीं चाहिए। और मैं भी इस इस काम में कहीं सहयोग नहीं करूँगा। जिस आदमी को जो पसंद हो उस पसंद के साथ अपना जीवन व्यतीत करे, निभा दे। हम तो यही कहेंगे, मोहब्बत करना गुनाह नहीं है, मोहब्बत को निभा देना बड़ी बात है।
देखिए, इन्होंने बड़ी बात कह दी, मोहब्बत को करना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन मोहब्बत को निभाना बड़ी बात है। जिस तरीके से विनय बिहारी और उनके पत्नी और उनके साले पर गंभीर आरोप एक महिला ने लगाया कि हमारी बेटी का अपहरण किया गया, जिसके बाद विनय बिहारी ने मीडिया के सामने आकर खुल के तमाम बातों का जो जिस तरीके से आरोप लगा है वो तमाम बातों को उन्होंने बेबाक तरीके से जवाब दिया और कहा ये सब बातें झूठी है, ये प्यार मोहब्बत का मामला है और मेरे रिश्तेदार ने प्यार किया है, उसका जवाब वही देंगे। कहीं मामा और फुफ्फा इस मामले में होते हैं क्या? जब बाप और बेटे का इस मामले में नहीं हो सकते, कोई बाप अपने बेटे को कहेगा कि जाकर प्यार मोहब्बत से शादी कर लो, कभी नहीं ऐसा हो सकता। ये विनय बिहारी का कहना है। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें the HD news के साथ और देखते रहें the HD news.